वेरी वार्म वेलकम स्टूडेंट्स इस वीडियो में विलोग आडी शर्मा किताब के एक्जरसाइज 2.1 कर रहे हैं नंबर सिस्टीम ही चेप्टर है लेकिन उन्हों इस चेप्टर को कुछ पार्स में डिवाइड किया हुआ है जो नया पॉप्लिकेशन है 2022-23 एक्जाम के लिए तो उसमें एक्जरसाइज 2.1 र.ड शर्मा की किताब से कर रहे हैं के पहले हमने एक वीडियो में क्वेशन नंबर 1,2 और 4 अल्यडी कर लिया है उस उन क्वेशन को मैंने डिस्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक डाली हुए है उस वीडियो की तो देखते भी यह क्वेशन कैसे करेंगे क्वेशन नंबर 3 हमको शो करना है कि इस वन राइट तो मैंने इसका सिर्फ लेफ्ट हैंड साइड लिख लिए मुझे आंसर इस इक्वल टो वन दिखाना है तो अब इसको सॉल करने के अलग अलग तरी के मैं सिर्फ एक इसमें से यह जो पहला हमारा ब्रैकेट है बस उसी को हम लोग सॉल करेंगे और बाखी का आंसर डायरेकली सिमिलर्ली करके रिख देंगे ज्यादा मैनत करने की ज़ इस से बीच में डिवाइड तो हम लोग हमेशा पावर को क्या करते है माइनस करते है तो अगर मेरे पास a rest to m divided by a rest to n होगा तो मैं क्या करूंगा a rest to power m minus n तो यह ब्रैकेट जब मैं solve करूंगा तो मेरा आंसर क्या आएगा x rest to power a minus b whole rest to power c है अब अगर एक ही ब्रैकेट को a rest to power n उसको और एक power n तो दोनों power को अमलोग करेंगे multiply simple तो यह क्या होगा x rest to power c multiplied by a minus b दोनों प्रैकेट को multiply करेंगे अब मैं multiply कर देता हूँ तो यह क्या आएगा अब रैकेट में into करूंगा तो a c c a भी बोल सकते हो एक ही बात है और minus b c तो यह इसका answer आगया a c minus b c क्या था हमारा पहला term यह था अब इसके उपर से देको c था बहार और a और b थे अंदर तो answer क्या है a c minus b c तो वैसे ही directly हम ल that s t मतलब show that second term हमारी क्या थी second term हमारी थी x rest to b x rest to b divided by x rest to c whole rest to power a अब आप पता सकते हूं इसको देखके पहले वाला क्या था हमारा term x rest to a by x rest to b whole rest to c तो हमने क्या किया x rest to power a c minus b c तो उपर के power के साथ पहले एक बार c को रखा minus करके b नीचे के power के साथ c आया हुआ है a c minus b c तो वैसे इसमें करेंगे तो क्या एक answer x rest to a b minus x rest minus a c बस हो गया same वैसे ही third वाले का लिख लेता हूं and जो तीसरा वाला है वो क्या था हमारा third वाला था x rest to power c upon x rest to power a whole rest to b तो यह क्या हैगा x rest to b c minus a b तो तीनों के ही अभी answer हमारे पास है और हम तीनों को उनको क्या करना था multiply तो अब मैं तीनों को ही multiplication के form में लिख रहा हूँ आप देखे इसको अच्छे से धान दीजेगा तो इसको तीनों को multiplication के form में लिखूंगा तो यह क्या हैगा पहला अमारा answer क्या था x rest to a c minus b c multiplied by दूसरे का अमारा answer था x rest to a b minus a c multiplied by तीसरे का answer था x rest to b c minus a b अब अगर base same है और बीच में multiplication है तो पावर को में लोग आट करेंगे राइट तो पहला power a c minus b c plus दूसरा power a b minus a c plus तीसरा power b c minus a b अब क्या आएगा answer minus b c plus b c cancel minus a c plus a c cancel plus a b minus a b cancel तो क्या आए answer x rest to power 0 anything rest to power 0 is nothing but 1 तो हम लोग इसके आगे के step में हमने लिखा होता this is nothing but x rest to power 0 therefore the answer is 1 as anything rest to 0 is nothing but 1 so हमारी left hand side की value 1 आई और right hand side तो हमको question में 1 ही था हमको यही तो prove करना था कि left hand side is equal to right hand side है और right hand side उन्होंने already हम लोग को 1 ही देके रखी है so therefore we have proved that left hand side is equal to right hand side left hand side is equal to right hand side proved तो यह हो गया students हमारा question एक बार देख लीजे हमने क्या किया मैंने एक बार फिसे इसको short में समझा के देखू यह हमारा question दिया हुआ था ऐसा हमने सिर्फ एक bracket लेया उसको simplify किया पहला bracket था x rest to a by x rest to b all rest to c base same था बीच में divide था power minus कर दिया यह आया x rest to a minus b और उसको यह बार का power c था वैसे के वैसे इसमें लिख दिया यह वाल इस्टेब अब जब एक संक्या को दो दो power है x को power a minus b भी है और उसको power c भी है तो दोनो power को into करते हम लोग तो हुआ x rest to power c into a minus b इसको into कर दिया bracket को into करना पड़ेगा तो यह होगा x rest to a c minus b c जैसे हमने पहले term का answer मिकाला उसी को logic लगा के दूसरे और तीसरे term का लिख लिया पहले का कैसे आया देखो x rest to a था x rest to b था और सबको उपर power c था तो हमारा answer क्या आया था a c minus b c मतलब यह a c minus b c तो उसी को देखके बागी क्या हमने answer लिख लिए और जब दोनों के answer हमने लिख लिए directly तो उन तीनों के terms के बीच में करना क्या था multiplication था तो मैंने तीनों terms को यहां लिख लिया तीनों के बीच में मैंने multiplication डाल दिया अब क्यूंके base से मैं और बीच में multiplication है तो power को हमने कर दिया add तो base को ऐसे ही लिखा power को add कर दिया तो वह गुआ x rest to power 0 और फिर answer आ गया किसी भी संक्या को power 0 तो answer 1 और हमारा RHS तो 1 ही prove करना था तो फोगया answer हमारा prove तो students मुझे लगता है आप लोगो को question आरा हम से समझ में आ गया हो second question करते है अब इसी में से दूसरा question कैसे करना है अब इस question में हमको क्या दिया है 1 by 1 plus x rest to a minus b plus 1 by 1 plus x rest to b minus a is equal to 1 इसको भी is equal to 1 prove करना है मैं LHS लिखता हूँ फिर question को हम लोग start करते है 1 by 1 plus x rest to a minus b तो LHS है हमारा 1 by 1 plus x rest to a minus b plus 1 by 1 plus x rest to b minus a यह है LHS तो अब मैं इसमें फिर से एक यह वाला formula लगा रहा हूँ दिखिए अच्छे से दान दीजिए a rest to m into a rest to n अगर ऐसा है तो हम लोग answer क्या लिखते है a rest to m into a rest to n का answer बेस से बीच में addition बीच में multiplication तो power को करते है plus तो अगर मेरा ऐसा कोई power है x rest to a into x rest to minus b तो क्या होगा power को add करूंगा तो क्या हैगा a plus minus b मतलब क्या हैगा आखिर में x rest to a minus b इसका मतलब यह जो x rest to power a minus b है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या 1 by x rest to a into x rest to minus b ऐसे लिख सकता हूँ correct वैसे ही फिर मैं दूसरे term में भी इसको लिखता हूँ 1 by x rest to b into x rest to minus a मुझे लगता है इस tip आपको समझ में आ गई है अब जब भी power minus होता है अगर मुझे power minus है मुझे plus करना है तो उसको मैं 1 के नीचे लिख लेता हूँ power का sign change हो जाता है right तो यह दोनों में मैं वो formula लगा रहो power positive करने के लिए मैं इसको लिख दिया 1 by 1 plus x rest to a by x rest to b वो नीचे आगया power का sign change हो गया plus 1 by 1 plus x rest to b यह x rest to a नीचे आगया power का sign change हो गया अब denominator को solve कर रहा हूँ दोनों में 1 के नीचे कुछ नहीं है तो 1 ही है cross multiply कर रहा हूँ simple cross multiply करूँँगा तो क्या हैगा 1 divided by cross multiply में ने किया x rest to b plus x rest to a upon x rest to b दूसरे इसमें क्या आएगा फिर से वैसे ही हम लोग दूसरे bracket के लिए कर रहे है उपर है 1 और denominator में क्या आएगा cross multiply करने के बाद x rest to a plus x rest to b whole divided by x rest to a अब यह x rest to b यहाँ उपर चले जाएगा 1 के साथ multiply हो जाएगा यह यहाँ पर multiply होगा यह समझ में आया ना कैसे होगा 1 by a upon b है तो actually उपर सिर्फ 1 ही है तो 1 ही है तो इसका मतलब क्या है actually वो 1 by 1 है नीचे है a by b तो जब 4 जनके आएगी तो उपर की दोनों ऐसे लिखेंगे divide का multiply करके इसका रेसी प्रोकल करेंगे तो यह आएगा b upon a मतलब साथी बाचा में b को चले के चले गया उपर तो वही मैं यहाँ पर कर रहा हूँ तो यह x raise to b उपर गया नीचे क्या आया x raise to b plus x raise to a plus sorry हाँ plus ही है दोनों के वीज में मैंने अगलती से multiply दिया था plus यहाँ पर भी x raise to a उपर गया तो यह हुआ x raise to a upon x raise to a plus x raise to b अब देखिए जो दो टर्म्स है हमारी दोनों में denominator सेम ही है क्या अगर denominator सेम ही है तो फिर तो answer ही आ गया ना एक्तम आसान यह तो ऐसा हो गया ना 1 by 2 plus 3 by 2 is equal to 4 by 2 denominator को तो ऐसे लिखेंगे सिर्फ उपर का ही add करेंगे तो यह आएगा x raise to b plus x raise to a नीचे भी तो वही है जगा सिर्फ बदली है टर्म्स तो वही है x raise to a plus x raise to b x raise to a plus x raise to b तो उपर और नीचे के दोनों brackets से हम है कट गया है तो हमारा LHS का answer का आया 1 और RHS क्या दिया था हमको question में हमारा question का RHS भी 1 ही था तो therefore हमको वही तो answer prove करना था LHS equal to RHS को हो गया हमारा answer this is proved तो यह हुआ students बहुत ही important question हमारे RD Sharma के किताब के इस type के questions अपनों को exam में जरूर आएंगे मुझे लगता है आप लोगको आसानी से समझ में आगए हूंगे दोनों question अगर आपको कोई doubt है या फिर आपको कोई और question उससे समझा के चाहिए तो please आप comment box में जाके जरूर बताइए मुझे exercise number बताइए question number डाल दीजे मैं आपको जरूर वो question जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए thank you so much for watching take care bye bye see you in the next video students